हलो चिल्रन, you are most welcome in full education classes. आज हम करने जा रहे हैं, the diary of a young girl का fourth part. इसमें जो entries हैं, November 28, 1942 से June 15, 1943 तक की entries include की गई हैं चिल्रन. इससे पहले हमने देखा है, previous वीडियो में, कि किस तरह से Mr. Dussle, जो एक dentist है, वो secret annex पहुंचते हैं, और वो Frank family को देखकर, वहां surprised हो जाते हैं, क्योंकि वो expect कर रहे थे हैं, कि जो Frank family है, वो Switzerland में होगी, यहां तक हम लोग देख चुके हैं. चिल्रन, I hope कि आपको यह सब याद होगा, so let us start with it. अब देखे, Saturday November 20th, 1942 की entry है, चिल्रन, यहां पे Mr. Dussle, जो hiding people है, hiding people बहुत excited हैं, बाहर की information को जानने के लिए, क्योंकि अभी Mr. Dussle नए आया है, वो hiding people जाना चाहते हैं, कि बाहर क्या-क्या हो रहा है, तो Mr. Dussle उन्हें बताते हैं, कि किस तरह से juice के उपर cruelty की जा रही है, किस तरह से मारा जा रहा है, देवा गेस to death, already हम यह सब देख चुके हैं, प्रिवेस वीडियो में, I hope कि आपको सब याद होगा, किस तरह से gastropony cruelty की है, वो सारे point-wise हमने दिये हैं, तो यह स्टोरी है Mr. Dussle की इतनी घुरूसम है, इतनी डरावनी है, कि इस्पेशली मर्डर ऑफ वुमें इंचिल्डन, बीक पीपुल का मर्डर, इन सब को सुनकर जो है, वो बहुत ज़दा ड़ जाते हैं, यह दहशत हो जाती है, अब आगे देखते हैं कि Mr. Dussle रहेंगे कहाँ, यह प्रॉब्लम थी, आपको बता है, चिल्डन बहुत ज़दे छोड़ छोड़े, छोटा सा एरिया है, रूम्स भी काम है, रहनी की कितनी दिक्कत है, तो Mr. Dussle एनी के संग रूम शेयर करने जाएंगे, वो क्या रूम शेय अब प्रिचर अव लॉं सर्माट, जस्लाइक अनी की मॉम उसे कितना प्रीच करती है, अब बें मिस्स वेंडान भी है, वो भी उसको प्रीच करती है, Mr. Vendan भी अब एक नए एक और आ गये है, यह उसे प्रीच करती है, उसको बता रहे हैं कि आपको यह करना चाहिए, यह आपको तो कम बोलना चाहिए, मैनर्स के उपर, एटिकेट्स के उपर वो इतने लेक्चर देते हैं कि एनी उनसे बहुत बोर हो रही है, तो एनी इस फैमिली को एक फैमिली ऑफ निट पिकर्स कहती है, जापे हर कोई शॉर्ट कमिक्स धून रहा है, स्पेशल एनी की, ओके आगे देखते हैं, Monday, December 7, 1942 की एंट्री है, चिर्ण यहापे दो सेलिब्रेशन के बारे में एनी लिखती है, एक हनुका इन सेन निकोलास डे का सलिब्रेशन है, तो हनुका के आई चिर्ण यह जीविश फैस्टिवल है, जिसमें एट कैंडल्स जलाई जाती है, तो इन लोग सेन निकोलास डे को एनी के फादर कुछ बास्केट में प्रेजन भरके रखते हैं, और उसमें एक ब्लैक पीटर का मास्क भी रखते हैं, वो एक क्यापिनेट में चुपा देते हैं, बाद में उस बास्केट को खोला जाते है, उसमें कुछ जो गिफ्ट होते हैं, उनको सब आगे देखते हैं चिल्डर थाज़े डिसमबर 10,1942 की एंट्री है अब यहां पर एनी थोड़ा सा यूमरस डिस्क्रिप्शन दे रही है जो दोनों पॉइंट्स मैंने यहां पर लेके हैं आप देखें पहला वह मिस्टर वेंडान की कुकिंग अबिलिटी के बारे में बताती है अब जो नेक्स पॉइंट है इस आउसो विरी हूमरस चिल्डर यहां पर क्यूंकि एनी का मुस्ट अप दे टाइम हमने उसका एक फिलसोफिकल रूप देखा है शी राइट्स अब रिलेशन्शिप बिटरनेस अफ दे रिलेशन्शिप ऑब्जर्विंग है वो हर चीज क कि मैं अपनी डेंटल प्रेक्रिक शुरू करता हूं तो मिस्स डेसल के क्याविटी को स्क्रैप्ट आउट कर रहे हैं जब उसे हटा रहे हैं तो मिस्स डेसल को पेन हो रहा है शी स्क्राइंग और वो पूरे कमरे में घूम रही है तो हर कोई जो पे जो वहां प्रेजेंट रूम में वो इंजॉय कर रहा है उनकी सिचुएशन को देखें चिलन संडी डिसंबर 13-1942 की एंट्री है अब एनी बहुत वरीड है जब जूस की जो डिप्लोरेबल करडिशन के बारे में जानकर मिस्सर डसल से भी हैं दे हावा रेडियो जो डॉंस्टेर्स रखा है सिनाफलेए तसी कंडिशन का जार पयंगरो की जिरम पेंगाई नियुक्त यह जो टॉखर रहा हैं जितने भी जीऊ धंपार वो सार। आगे चिलन यह है कि वर पूरे जोर शोर पहें, Christian, Jews, इस सारे लोग वर को खतम करना चाहते हैं, It is not only Jews इनको torture किया जा रहा है, Christians को torture किया जा रहा है, Gypsies को torture किया जा रहा है, क्योंकि जो Hitler है है, superiority complex उसको यह complex है, that being a German, कि हम लोग superior race है, and it is a right, both right, कि हम दूसरों को dominate करें, चिलन आगे देखिए, Thursday, December 22nd, 1942 की entry है, अब बहुत सारी problems और भी हम देखते हैं, यहां पर क्या क्या है, fresh food की problem तो ही है, because supply बहुत काम है, जो उनके supporting people है, वो लाते हैं समान, लेकिन इतना ढंग से नहीं ला पाते हैं, नेशरली, because उनको भी डर है कि बहार, उनको नोटिस ना किया जाए, तो beans और spoiled potatoes के उपर उन्हें बहुत समय तक रहना पड़ता है, और beans को देखके नहीं लेखती है, कि वो fed up हो गई है, beans को देख देखके, इसके अलावा, तो hiding people बहुत खुश होते हैं, एक दिन उने पॉंड of butter, extra मिल रहा है, okay, quarter pound of butter, extra मिल रहा है, वो Christmas के दिन मिल रहा है, तो यह उनको बहुत खुश है, वोजन के उनको थोड़ा से extra कुछ मिल रहा है, लेकिन अप लिटिल बिट, इस सर्प्राइजिंग है कि हम देख रहे हैं कि नहीं, वो पॉजिटिव पोईट्स भी देख रहे हैं Mr. Vendan के चरेक्टर में चिल्डर, यू के फोटोग्राफ यह विच पेस्टेड, इस्टीगेटर है वो, Mrs. Vendan, N.E. के कॉर्णिग, इस पेस्टेडर में जो लड़ाई जगरें इंसाइड करते हैं लोगों के बीच में, इस प्रिटिव में पढ़ चुके हैं, पिटी-माइड़ेड हैं, इस पेस्टेडर में जानने को जो बहुत हैं, तो यह सब उनकी निगिटिव आस्पेक्ट हैं लेकिन इसके संग संगो नीट है, चीरफुल एंड हार्वकिंग है, इस पेस्टेड हैं, इसपेस्टेड हैं इसको बोलती है, तो यह सारे लोग इसपेशली एनीग के ही शॉटकमिंग धूण रहे हैं, आगे चिल्दन मेंसटे जैनवरी 13, 1943 के उंट्री है, यहां पर एन्य एज एवर अपनी मदर के हार्ष बीहिवियर के बारे में कंप्लेंड करती है और उसे लगते हैं कि उनकी जो वाढ़्स है लाय एरो उसे चुपते हैं, यहां पर एन्य इस मदर मिसिस एडिट का केरेक्ट आगे चिल्टन एक में एक चीज़ भार फिल होती है अगे आम रिमाइंडेंगे क्योंकि एक एक चीज़ बाद से बता रहे है तो कोई भी उसे अंडेस्टेंड करने को तयार नहीं है जब मिस्टर दसल आए उसे लगाता था लगता था जब भी फायदा नहीं है तो चाहती है कि अगर God उसके सामने आ जाए तो God से क्या मांगेगी another personality की उसको एक दूसरी personality दे दो God so that she could satisfy each and everybody okay तो इस तरह से वो sometimes she is so hopeless Sunday February 27, 1943 के entry है चिल्डर अभ यहां पे कुछ जो political incidents से उनके बारे मैंनी मेंशन कर रही है जैसे imminent invasion है Churchill का की health problem है कि उन्हें pneumonia हो गया है Churchill कौन है वो उस समय के ब्रिटिन के प्राइम मिनिस्टर है और गांधी की hunger strike क्योंकि इंडिया में भी freedom movement चल रहा है गांधी जी एक top leader है तो naturally वो हमेशा news में रहते थे तो यह radio के थूब उन्हें इस सब चीजें जानने को मिलती है तो यहां पर भी आप यह ध्यान रखे इस आफ वेरी important points हो के कोई भी point इसमें useless नहीं है you have to learn them carefully समझ रहे है ना बच्चों आगे देखे Mrs. Vendan claim कर रही है कि वो fatalistic है अपने आपको fatalistic मानती है लेकिन actually वो बहुत डरी भी है Annie लिख रही है कि पिम एक invasion को expect कर रहे है पिम कौन है Annie निकनेम देती है अपने lovely father को पिम बोलती है तो उनको लगता है कि अब एक invasion होने वाला है attack होने वाला है चिल्डन आगे एक और थोड़े सी frightening situation है कि owner of the annex उसने अपनी building किसी दूसरे को बेच दिया है जो new owner है वो building को देखते हैं उनको building कौन दिखा रहे है Mr. Clemen दिखा रहे है जिनको diary में एनिन एक pseudonym यानि कि दूसरा नाम दिया है QPS so that to hide his identity तो यहां पे जो Clemen और Mr. QPS आप कुछ भी बोल सकते हैं वो newcomer को वो पुड़ा building दिखा रहे है लेकिन annex area उन्होंने नहीं दिखा है रात रात बार जो rates होते हैं उनके जो bomb blasting है बहुत जादे bombarding है वो हो रही है तो बहुत जादे डरामना महुल है तो एन्हीं अपने parents के बैट की तरफ जा रही है वो 13 year old, 14 year old हो गही है लेकिन still she is so young बहुत चोटी है तो यह सब चीजे उसे डराए रही है वो अपने parents की बैटनिंग चल रही ही कि सारे लोग के अंदर phobia create हो रहा है, Mrs. Windham का phobia उनको क्या दिखाता है, illusions दिखाता है, hallucinations create करता है उनके आगे, उनको कभी अजीब-जीब सी अवाजय सुनाई देती है उनने, सुनाई दिया कि फूट स्टेफ सुनाई दिया कि बाहर कोई भाग रह ह वार स्टेफ ऑल करने अपर आटिक में भी आप दो सी जूक अपर अटिक में भी जाते है तो वहों भी शुत को वे इच जगो सुनाई तो रही है पहले से सुनाई नी सीचै में, इस सिच नोचने ही, आप धेना में से उनको अज़ थार से सुनाई है किस ढ़िधी येको करत या आपका प्लम्बर था आपका वह रो संड़ था यह जितने भी आ इस ऐलोग कि इतने ढ गलते हैं कि इसकाल यदि oney सब काल गये से किसमा कि इसा良्च इसनु दर गल मुँद सए टटर। वार में जोईन किया है, तो यह लोग बड़े खुश है, उन्हें लगता है कि वार जल्दी खतम हो जाएगा, और टर्की की जोईनिंग की वज़े से वह बहुत खुश है वार में, आफ्टर उन्हें पता चलता है कि वह वार में जोईन नहीं कर रहा है, तो उनको disappointment होती है, आ इस तरह से अगें और आगें दिया, फेसिंग थ्रेट दिया, थर्स्टे अप्रिल 1st 1943 के एंट्री है, चिल्डन यहां पर एक थोड़ी से साड न्यूस है नहीं लिख रही है, बहुत जादे अपनी डाइरी से शेयर करें, यह भी बहुत बड़ी प्राब्लम है उनके जितन आगें और आगें चल्डन फ्राइडा अपरिल 2nd 1943 के एंट्री है, आगें एनी मेंशन करते है लेक अफल्व तोड़ सर्मादर, कि मदर के प्रती लेक अफलव है, अपनी डाइनी मेंशन करते है बहुत ही एंपोशनल है, इवन एनी इस इमोशनल, इवन इस एमोशनल, कि अ Ani did cruel treatment towards her mother, she gave cruel treatment, उसने क्या कि Ani ने, उसकी मदर उससे रिक्वेस्स करती है कि आप मेरे संग थोड़ा प्रेयर में आप शामिल हो जाएए, बाट Ani ने उनके प्रपोजल को अक्सप नहीं कि एवन डिनाय कर दिया, तो उसकी जो मदर को बहुत जादा पिंच होती है, बाट शी ब्रोक डाउन वो रोती है, तो Ani आगे अपने को कर्स करती है, Ani को लगता है that she shouldn't have done this, उससे अपनी मदर को हुट नहीं करना चाहिए, तो इस तरह की एमोशनल एनी हो रही है, तो इस तरह से अपना चाहिए, उसकी बेस्फ्रेंड है Kitty, लेकिन आगे वो फिर उसको यह लगता है कि यह सारा जू मैंने किया, लेकिन बाद में डॉक्टर्स में उनके उपरेशन के लिए मना कर दिया है, अव्रीवन इन एनेक्स वस अट लोगर है, अलेडी लोगर है का मीनिग आपको लास प्रीविज वीडियो में पता है, अपनी जो लोग है वो आपस में लड़ रहे है, सेडरे में 1st 1942 की एंट्री है चिल्डन का मिस्टर डसल का बर्ड है, बहुत सारी गिफ्स लेके मी पाती है, मिस्टर डसल एक्साइटेड है, और बच्चों की तरह वो एक्साइटेड है, अपनी जो उन की रूमेट है, उसको भी वो कुछ नहीं देते हैं, और अगिन पॉलिटिकल न्यूज़ है चिल्डन वी इंट्रूस्ट अपाउट जो मार्शल लो है, उसको इंपोस कर दिया गिया पूरे हॉलेंड में, और यह किसका रिजल्ट है, वोकर्स में स्ट्राइक की तिया अगेंस्ट नाजीस टॉर्चर, तो एज रिजल्ट, एज रिजल्ट, कॉंस्वेंसिस, मार्शल लो लागू कर दिया गया, और जो टॉर्चर है उसको और भी बढ़ा दिया गया, इस्टिकनेस को और भी बढ़ा दिया गया, आगे दिखेंगे चिल्डन, संडे जून 13, 1943 के एंट्री, अपना 14th birthday, आपको याद है चिटान उसने अपना 13th birthday कितनी दुंदाम से मनाया था, वह स्कूल गई थी, इतने सारे उसको गिप्स मिले थे, प्यारी सी रेड डाइरी जो उसके पैरेंट्स ने उसे दी थी, वह भी उसे मिली थी, लेकिन उसका 14th birthday, यह तो फीका-फीका सा है, उसको कुछ ज्यादा है, वह करने ही सकती है, कोई अपने फ्रेंट्स ने संगे जोई नहीं कर सकती है, शीज मिसिंग सो मच हर अलियर बार्दे को इतना मिस कर रही है, लेकिन कुछ एक तो उसके पैरेंट्स ने किया है, लेकिन उसके फादर उसका cancer, डाइग्नोस हो गया है, डॉक्तो ने बताया कि उन्हें cancer है, एंड डॉक्तो ने, डॉक्तो ने, डॉक्तो ने, Mr. Voskuzil को इसके बारे में बता दिया है, जो पूर में है, Mr. Voskuzil वो अपनी डेथ को वेट कर रहे है, because he knows very well that nothing can be done now, तो एक बहुत sad news है वहां के लि लेकिन अब Mr. Clemen को लगते हैं कि बड़े रीडियो को वहां से हटा देना चाहिए, because it can be noticed by anybody, तो उनको एक small रीडियो देते हैं, hiding people को, जो अपर stairs में रखा गया है, लेकिन बड़े रीडियो को एनी miss करती है, जो big radio है, उसे miss कर रही है, यह जो रीडियो है, उनकी spirit को हाई और उनको अपडेट कराता है, जो भी outside happening story है उनके बारे में, तो इस तरह से जो radio है, यह उनको busy रखता है, little bit a source of comfort है उनकी लिए, कि उनकी कुछ तो सुनने को मिल रहा है, अब Mr. Vascozil, as we know that उनको cancer हो गया है, और इसलिए सारे हाइडिं के जितने भी लोग है, वो बहुत पर इसलिए सब लोग उनके लिए बहुत प्रे करें, इसलिए वो सब लोग उनके लिए बहुत प्रे करें, इसलिए अनी, she is so hopeless this time, okay children, तो यहां तक हमारा भी finish होता है, June 15 तक children, इसके आगे जो वीडियोस हैं, उसमें आगे, I think, I hope कि हम लोग कोशिश कर रहे हैं कि mostly 2 या 3 children, please do write to me, please give your comments and if you want any kind of change, कुछ भी आपको change, कुछ भी आपको change, कुछ भी improvement, please do write to me, I am waiting for your opinion, thank you, Atma Namaste.